नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि अभी की जो आज की ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ है कि हिमाचल प्रदेश में एक दिन में जो है 190 नए कोरोना मरीज और दो लोगों की कोरोना से मौत हुई है। तो कहाँ से ये कोरोना पॉजिटिव मरीज़ जो हैं आए हो और कहाँ के मरीजों की मौत हुई है, इसकी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो वीडियो पर एंड तक बने रहिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया है तो वीडियो को शेयर कर दें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया वो साथ में बेल आइकन को दबा लें ताकि आप तक मेरी हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं आपकी दो की मौत 190 नए मामलों के साथ जो है संक्रमितों का आंकड़ा बीस हज़ार के पार जो है हिमाचल प्रदेश में पहुंच गया है। तो हिमाचल प्रदेश में दो और कोरोना संक्रमितों की मौत हो गई है। शुक्रवार को कुल्लू के बजौरा की 48 वर्षीय कोरोना संक्रमित महिला ने दम तोड़ दिया। आईजीएमसी शिमला में भी कोरोना संक्रमित मरीज की मौत हो गई। जानकारी के अनुसार अस्पताल के कोरोना संदिग्ध वार्ड में शुक्रवार को नाहन से रेफर एक मरीज की मौत हो गई। मौत के बाद उसका कोरोना की जांच के लिए टेस्ट लिया गया, जिसकी रिपोर्ट जो है पॉजिटिव आई। अस्पताल के प्रशासनिक अधिकारी डॉक्टर शोमिन धीमान ने इसकी पुष्टि की है। वहीं प्रदेश में शुक्रवार को कोरोना के जो है 190 नए मामले आए हैं। मंडी में तैंतीस, शिमला पैंतीस, हमीरपुर इक्कीस, कुल्लू चौंतीस, सोलन सतारह, कांगड़ा चौदह, सिरमौर सोलह, किन्नौर आठ, चंबा सात, ऊना तीन, बिलासपुर दो और लाहौल स्पीति में एक पॉजिटिव मामला आया है। इसके साथ ही प्रदेश में संक्रमितों का कुल आंकड़ा जो है बीस हज़ार चालीस पहुंच गया है और दो हज़ार छः सौ बीस सक्रिय मामले हैं। सतारह हज़ार एक सौ तेरह मरीज जो है ठीक हो चुके हैं। अब तक दो सौ अस्सी कोरोना संक्रमितों की जो है मौत हो चुकी है। राजधानी शिमला के सरकारी स्कूल में कोरोना के मामले आने से हड़कंप मचा हुआ है। अब तक तीन शिक्षक कोरोना पॉजिटिव आ चुके हैं। कुछ दिन पहले संजौली स्कूल का एक शिक्षक संक्रमित निकला था। वहीं शुक्रवार को राजकीय उच्च विद्यालय अन्नाडोल की एक अध्यापिका कोरोना पॉजिटिव आई है। तो इस प्रकार दोस्तों ये थी अभी की ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया है तो वीडियो को शेयर करके Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आप तक मेरी हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।